प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हम इस वीडियो में अवकाश, फीस माफ़ी, जुर्माना माफ़ी के लिए लिखे जाने वाले प्रार्थना पत्रों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट बातें, यानी प्रार्थना पत्र लिखते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर डेट लिखनी चाहिए, दिनांक लिखनी चाहिए, और उसके बाद जहाँ से आप लेटर लिख रहे हैं, प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं, उस प्लेस यानी स्थान का नाम, जैसे आदर्श नगर जयपुर या गांधी कॉलोनी मुजफ्फरनगर, डेट के बाद। और उसके बाद आप जिस संस्था प्रमुख या विद्यालय के प्रमुख के लिए पत्र लिख रहे हैं, जैसे सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय या सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, उनके लिए उचित एवं उपयुक्त संबोधन। सबसे ऊपर दिनांक लेफ्ट साइड में, उसके नीचे जहाँ से आप पत्र लिख रहे हैं उस स्थान का नाम, और उसके बाद जिस संस्था प्रमुख को आप पत्र लिख रहे हैं उनके लिए उचित एवं उपयुक्त संबोधन, जैसे सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय। उसके बाद उस संस्था का पूरा नाम यानी विद्यालय का पूरा नाम एवं पता यानी एड्रेस। उसके बाद अपने विषय का, सब्जेक्ट का सटीक विवरण, सटीक उल्लेख, यानी अवकाश के लिए या फीस माफ़ी के लिए या जुर्माना माफ़ी के लिए, जो भी आपका सब्जेक्ट है, टॉपिक है, उसका उल्लेख करें। उसके बाद मान्यवर या महोदय में से किसी एक शब्द का उपयोग करें और उसके बाद समस्या का कारण बताते हुए उचित तरीके से अपनी बात प्रस्तुत करनी चाहिए। बच्चों, प्रार्थना पत्र की जो भाषा है वो कैसी होनी चाहिए? आदर एवं विनम्रता युक्त सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए। अपनी बात कहने के बाद धन्यवाद, और धन्यवाद के बाद आपकी आज्ञाकारी छात्र छात्रा या आपका आज्ञाकारी छात्र, और उसके बाद अपना नाम, क्लास, अनुक्रमांक यानी रोल नंबर का उल्लेख करनी करना चाहिए। तो यह थी महत्वपूर्ण बातें प्रार्थना पत्र लिखने से संबंधित। अब बात करते हैं बच्चों अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। फॉर्मेट यही होगा, प्रारूप यही होगा, फॉर्मेट यही होगा। अब आप उसमें अवकाश किस लिए चाहिए? मामा जी की शादी में जाना है, या फिर आपको अस्वस्थ हैं, बीमार हैं, या आपको अर्जेंट वर्क है यानी आवश्यक कार्य है, तो उसी के मुताबिक आप सब्जेक्ट लिखेंगे और उसी के मुताबिक जो लेटर की जो मेन बॉडी है, जो लेटर का जो मुख्य भाग है, उसमें उसी के मुताबिक भाषा बनाएंगे और फॉर्मेट यही होगा। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? दिनांक यानी तीन सात दो हज़ार इक्कीस या जो भी डेट है। उसके बाद स्थान का नाम मुजफ्फरनगर, जयपुर, दिल्ली, जो भी है, लखनऊ, देहरादून।
और उसके बाद आप अपने संस्था के प्रमुख को, विद्यालय प्रमुख को, प्राचार्य या प्रधानाध्यापक जो भी हैं उनके लिए संबोधन करेंगे। सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय, केंद्रीय विद्यालय सर्कुलर रोड मुजफ्फरनगर। फिर विषय यानी सब्जेक्ट का उल्लेख करेंगे। अस्वस्थ होने पर तीन दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। अस्वस्थ यानी बीमार होना, अच्छा फील ना होना। विषय के बाद उचित संबोधन मान्यवर, और मान्यवर के बाद सविनय निवेदन है कि मैं पिछले दो दिन से अपने आप को अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। चिकित्सक यानी डॉक्टर ने मुझे तीन दिन तक आराम करने की सलाह दी है, अतः मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे तीन दिन का अवकाश प्रदान करें, आपकी अति कृपा होगी। सधन्यवाद। आपका आज्ञाकारी छात्र या आपकी आज्ञाकारी छात्रा, अपना नाम यानी Anupam, class fifth, six, seventh, eighth जो भी है आपकी क्लास, और अनुक्रमांक यानी आपका रोल नंबर। तो यह था बच्चों अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। इसका टॉपिक और भी हो सकता है, मामा जी की शादी में जाने के लिए या आवश्यक कार्य के लिए। तो फॉर्मेट यही होगा, सब्जेक्ट में वो सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा। साथ ही साथ जहाँ पर हमने लिखा कि मैं अपने आप को अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ तो बीमार होने पर तो वो सेम है, लेकिन आप यहाँ पर लिखेंगे कि मैं अपने मामा जी की शादी में जाना चाहता हूँ अपने मम्मी पापा के साथ, या मुझे घर पर आवश्यक कार्य है जिसके कारण मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, विद्यालय नहीं आ सकता। तो इस तरह से भाषा जो मुख्य भाग है पत्र का उसकी भाषा थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। बाकी पत्र का जो प्रारूप है, फॉर्मेट है, वो यही रहेगा। अब बात करते हैं बच्चों फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र। फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, लेफ्ट साइड में डेट यानी दिनांक, और उसके नीचे जहाँ से आप पत्र लिख रहे हैं उस प्लेस का नाम, जैसे मुजफ्फरनगर या दिल्ली या मुंबई जो भी है। उसके बाद संबोधन करेंगे, सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय या सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, जो भी उस संस्था के प्रमुख हैं जिनको आप पत्र लिख रहे हैं। उसके बाद संस्था का पूरा नाम, पता, केंद्रीय विद्यालय सर्कुलर रोड मुजफ्फरनगर या आपका जो भी विद्यालय है, विद्यालय का नाम, पता। उसके बाद सब्जेक्ट का यानी विषय का उल्लेख करना है, फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र। उसके बाद मान्यवर, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय का एक होनहार छात्र हूँ। मेरे पिताजी एक छोटे से दुकानदार हैं, उनकी मासिक आय बहुत कम है, वह परिवार पालन का खर्च मुश्किल से चला पाते हैं। वे मेरी विद्यालय फीस भरने में असमर्थ हैं, अतः आपसे निवेदन है कि मेरी विद्यालय फीस माफ़ करने की कृपा करें।
आपकी अति कृपा होगी। सधन्यवाद। आपका आज्ञाकारी छात्र या आपकी आज्ञाकारी छात्रा, नाम अनुराग या जो भी आपका नाम है, क्लास जो भी आपकी third fourth fifth six seven eighth जो भी आपकी क्लास है, और अनुक्रमांक यानी रोल नंबर। तो इस तरह से फीस माफ़ी के लिए आप जैसे यहाँ पर मैंने दुकानदार बताया है पिताजी को, आप गरीब किसान कह सकते हैं, मजदूर कह सकते हैं। तो इस तरह से अपना विनम्रता युक्त भाषा का प्रयोग करेंगे और फीस माफ़ी के लिए इस फॉर्मेट में आप पत्र लिख सकते हैं। तो यह था बच्चों फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र, जिसमें विनम्रता पूर्वक निवेदन करते हुए फीस माफ़ी के लिए निवेदन किया गया था। अब बात करते हैं बच्चों जुर्माना माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र। तो जुर्माना यानी मान के चलो आपसे कोई अनजाने में कोई गलती हो गई, आपसे अनजाने में क्लास की खिड़की का कांच टूट गया या कोई और कुछ चीज़ टूट गई विद्यालय की, और उसके लिए विद्यालय की अनुशासन समिति ने, विद्यालय की डिसिप्लिन कमेटी ने या आपके क्लास टीचर ने आप पर जुर्माना कर दिया, और आपके पिताजी गरीब हैं या मजदूर हैं, किसान हैं और वह आपका जुर्माना भर नहीं सकते, तो उसके लिए जुर्माना माफ़ करवाने के लिए प्राचार्य या प्रधानाध्यापक को पत्र किस तरह से लिखेंगे, किस तरह से उसकी भाषा होगी। तो देखिए सबसे पहले उसी तरह से सबसे पहले ऊपर लेफ्ट साइड में डेट और उसके बाद प्लेस यानी लिखने वाले का आपका स्थान जहाँ से आप पत्र लिख रहे हैं, जैसे कि इसमें मैंने मुजफ्फरनगर लिखा है। उसके बाद आपके जो विद्यालय के प्रमुख हैं, संस्था प्रमुख हैं, उनके लिए संबोधन, सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय। उसके बाद संस्था यानी विद्यालय का पूरा नाम, पता, केंद्रीय विद्यालय सर्कुलर रोड मुजफ्फरनगर। उसके बाद विषय यानी सब्जेक्ट का उल्लेख करना है, जुर्माना माफी के लिए प्रार्थना पत्र। अब उसके बाद मान्यवर और सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय का एक होनहार छात्र हूँ या होनहार छात्रा हूँ। मुझसे अनजाने में खेलते समय कक्षा की खिड़की का कांच टूट गया है, जिसके लिए कक्षा अध्यापक द्वारा मुझ पर तीन सौ इक्कीस रुपये का जुर्माना कर दिया है। तीन सौ इक्कीस, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी वन। मेरे पिताजी एक गरीब किसान हैं, वह परिवार पालन का खर्च मुश्किल से चला पाते हैं। वे मेरा जुर्माना भरने में असमर्थ हैं या वे मेरा जुर्माना नहीं भर सकते। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि भविष्य में ऐसी गलती नहीं होगी। अतः आपसे निवेदन है कि मेरा जुर्माना माफ़ करने की कृपा करें, आपकी अति कृपा होगी। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी छात्र या आपकी आज्ञाकारी छात्रा, अपना नाम, क्लास, रोल नंबर, ये सब लिखना होता है, बताना होता है। तो इस तरह से जुर्माना माफ़ी का जो पत्र है उसकी भाषा विनम्रता से युक्त होनी चाहिए, आदर सम्मान से युक्त होनी चाहिए। हमें इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और बच्चों सबसे इम्पोर्टेंट बात, आप तीनों पत्र देखे आपने, यानी जो लेफ्ट साइड है, पत्र की जो लेफ्ट साइड है उसका ऊपर नीचे सीक्वेंस सेम है, जो सीरीज से है, क्रम से है, सीक्वेंस सेम है, ऊपर नीचे लाइन सेम है, लेकिन जो राइट साइड में आगे पीछे लाइन हो गई है तो राइट साइड की कोई दिक्कत नहीं है। लेफ्ट साइड का सीक्वेंस जिस तरह से ऊपर नीचे एक सीध में, बिल्कुल एक क्रम में एक सीध में ऊपर नीचे लाइन एक सीध में है, तो लेफ्ट साइड का ध्यान रखना है पत्र लिखते समय कि आपका जो सीक्वेंस है पत्र का वो इस तरह से होना चाहिए। लेफ्ट साइड में आगे पीछे लाइन नहीं होनी चाहिए, टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सीधे क्रम में होनी चाहिए, एक के नीचे एक लाइन होनी चाहिए इस तरह से क्रम में, यानी क्रम जो उसका लाइन का क्रम है लिखने का वो आगे पीछे नहीं होना चाहिए राइट साइड की तरह। राइट साइड में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेफ्ट साइड में सीक्वेंस सेम होना चाहिए। तो यह थे बच्चों आपका जुर्माना माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र और फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र और शुल्क माफ़ी के लिए यानी शुल्क यानी सॉरी अवकाश के लिए यानी छुट्टी के लिए, फीस यानी शुल्क माफ़ी के लिए, जुर्माना माफ़ी के लिए, आप इस तरह से अवकाश के लिए, जुर्माना माफ़ी के लिए और फीस माफ़ी के लिए प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भविष्य में इन तीनों ही पत्रों को अच्छे से लिखने में समर्थ होंगे, कामयाब होंगे और सफलता हासिल करेंगे। यदि वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हार्दिक शुभकामनाएं, all the best, good luck, जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।